जय हिंद दोस्तों, मैं आपका दोस्त Radheshyam Bhavsar. तो ये वीडियो पूरी देखिए। मैं आपसे कुछ लकी के बारे में बात करना चाहता हूँ और आपसे कुछ सजेशन भी मिलेंगे मुझे तो काफ़ी अच्छा रहेगा। जैसा कि आप लोगों को पता है कि मेरे पास पिछले आठ या नौ महीनों से देसी पपी है मेरे पास, जिसका नाम लकी है। एक महीने का था तब से मैंने लिया है, उसे अडॉप्ट किया है। तो काफ़ी अच्छे से चल रहा है सारा कुछ और काफ़ी होशियार है, काफ़ी एक्टिव है, एनर्जेटिक है। और अभी इसको हम थोड़ा-थोड़ा बाहर छोड़ रहे हैं। आपने पिछली भी वीडियो देखी है, काफ़ी आपको पसंद आई। तो इसको हम थोड़ा-थोड़ा बाहर छोड़ रहे हैं। मतलब अभी, अभी तो ये आपको आप देख रहे हैं कि ये यहीं पे है, बट अभी और बाद में उसको मैंने जब छोड़ा था ना तो वो बहुत ज़्यादा मैला हो जाता है, बहुत ख़राब हो जाता है और कुछ उसको कुछ ज़ख्म भी हुए थे। इस वीडियो में नहीं है, कल की वीडियो में मैं डे आफ्टर टुमारो की वीडियो में वो अपलोड करूँगा कि क्या-क्या उसको इंजरी हुई थी। बट नॉमिनल थी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अभी वो अच्छे से क्योर हो गया है, अच्छे से उसके ज़ख्म सारे भर गए हैं। छोटे-छोटे ही ज़ख्म थे। मतलब मेरे घर के सामने एक लकड़े का सॉइल मिल है, तो वहाँ पे वो कूद के जाना पसंद करता है, लेकिन वो कूद नहीं, कूदता नहीं है अच्छे से, तो उसको कुछ ज़ख्म हो जाते हैं, तार वगैरह लग गए एक दो बार उसको। हालांकि मैंने उसको वैक्सीनेशन कंप्लीट किया है, सेवन इन वन, जो, जो Dog को इम्पोर्टेंट वैक्सीन होते हैं, पार्वो वायरस वगैरह जो डिसीज़ होती है उससे बचाने का काम करता है सेवन इन वन वैक्सीन। उसके बाद में रैबीज़, एंटी रैबीज़ भी मैंने उसको दिया है लकी को। मतलब ये स्ट्रीट Dog के साथ में वो जब खेल रहा है ना, तो वो अगर इसको काटेंगे या अगर वो ये उनको काटेगा तो किसी को भी इन्फेक्शन नहीं होगा। एटलीस्ट हमने इतनी क्योर उसकी की है। बट अभी क्या होता है कि इनके साथ में खेल रहा है तो खेल रहा है, बट ये कितने भी हुए तो आ, हमारा Dog है जो सात आठ महीने का है, ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम नौवां महीना उसको शुरू होगा। तो छोटा है ये लकी, दिखता आपको हाइटेड है, हाइट वगैरह उसकी अच्छी बड़ी है, बट ये छोटा है। और वो जो सामने वाले जो दूसरे उसके साथ में जो खेलते हैं ना Dog, तो वो दो दो साल के, ढाई साल के हैं, मेरे सामने ही सब छोटे से बड़े हुए हैं। तो उनका जो रहन सहन है ना वो बिल्कुल भी अलग है। तो मैं सोचता हूँ कि लकी को उनके साथ में छोड़ूँ या नहीं छोड़ूँ। अभी उसको थोड़े से ज़ख्म हो गए, अभी तो हम ठीक है, हम उसकी केयर कर लेते हैं, बाहर में वो पॉटी वगैरह कर लेता है आराम से। घर पे अभी कोई भी गंदगी भी नहीं होती है ना, वो घर पे सुसु करता है। दिन में हम उसको एक दो बार बाहर लेके जाते हैं, चेन से ही बांध के रखते हैं उसको, फिर उसको बाहर लेके जाते हैं और रोड पे उससे सुसु वगैरह करवा लेते हैं टाइम टू टाइम। और पॉटी का भी इशू है तो पॉटी अभी वो दिन में सिर्फ एक बार करता है मॉर्निंग में। ये कम से कम पंद्रह बीस दिनों से एक महीने से उसका शेड्यूल बन गया है, वो सिर्फ एक बार पॉटी करता है, वो भी मॉर्निंग में। तब भी मुझे इसको बाहर खेलने के लिए छोड़ना पड़ता है। बट कभी-कभी ऐसा होता है कि वो इतना मैला हो जाता है, पता नहीं कहाँ कहाँ पे घूमता है, कोई गटर में, नाली में भी पूरा गंदा होके आया था। फिर मैंने उसको एक दो बार हिमालया जो शैम्पू है हमारे पास उससे अच्छे से उसको वॉश किया, क्योंकि हम चाहते नहीं है कि उसको कोई भी बीमारी हो। वो हमारे साथ में बेडरूम में सोता है, लक्की हमारे साथ में बेडरूम में सोता है, तो उसको अगर कोई बीमारी होती है, कोई इन्फेक्शन होता है, कोई भी प्रॉब्लम होती है, तो कहीं ना कहीं वो हमें भी हो सकती है। इसीलिए हम उसको ज़्यादा क्योर करना पसंद करते हैं और उसको खेलना ज़्यादा है, उसको लकी को खेलना है। लकी को लगता है कि मुझे बाहर छोड़ना चाहिए, तो वो कई बार वो हमसे आर्ग्यू भी करता है, तो मैं उसकी वीडियो नहीं बना पाया हूँ। बट ये ऐसा चल रहा है, बट हमें पता है, मुझे पता है कि उसके लिए क्या सही है। अगर उसको अगर ऐसा ही मुझे छोड़ना होता ना, तो मैं इसको नौ महीने से साथ में नहीं रखता, और ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। उसको सिर्फ पंद्रह बीस मिनट आधा घंटा मैं छोड़ सकता हूँ। अभी मेरी निगरानी में उसको मैं घुमाने के लिए लेके जाता हूँ, छोड़ता हूँ, क्योंकि ये Dog तो ठीक है, मेरे सामने इनको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, बट कोई और Dog अगर उसको काट लेगा या कुछ भी होगा तो उसकी जान पे भी बन सकती है दोस्तों। तो बस यही है, आप भी मुझे सजेशन दे सकते हैं। अभी तो फ़िलहाल हमारा पूरा ध्यान हमारे लक्की के पास है, गली के सारे लोग उसे पहचानते हैं। बट कभी-कभी क्या होता है कि हमने उसको बाहर छोड़ा है, कभी-कभी वो लगता है कि वो छोटे बच्चों से या आदमियों से, इंसानों से जो उसके पहचान वाले हैं उनसे भी खेलने के लिए वो लगता है कि उसको मैं खेलूँ इनके साथ में। बट सभी लोग फ्रेंडली नहीं होते, कुछ लोग पत्थर भी मार सकते हैं, कुछ लोग मतलब इतने आउट, उनका इतना दिमाग ख़राब होता है ना कुछ लोगों का, तो वो कुत्तों का ऐसा समझते हैं हर कुत्ता काटने को ही दौड़ेगा, तो वो भी कहीं ना कहीं हमें डर लगा रहता है। अगर लकी हमारे घर से बाहर रहता है ना, तो हम बिल्कुल भी शांत नहीं बैठ सकते, हमें हमेशा उसको ऑब्जर्व करना होता है कि कहीं किसी को वो कुछ इंजुरी नहीं कर दे, ना कोई आदमी उसे पत्थर वगैरह ना मार दे, तो ये डर भी लगा रहता है। तो मैंने अभी बहुत कम, ये मैंने तो उसको छोड़ के देखा है अभी, बट आगे मैं थोड़ा सा और कम कर दूंगा उसको छोड़ना इस तरह से, क्योंकि उसको बाहर रहने की आदत लग जाएगी ना, तो वो भी हमारे लिए अच्छा नहीं होगा, तो फिर वो घर पे रहेगा नहीं बिल्कुल भी। तो बस यही है, मैंने उसको पंद्रह मिनट में पहले बाहर छोड़ा, फिर मैंने आधा घंटा छोड़ा, अभी एक एक घंटा दो दो घंटा वो बाहर रह लेता है। बट बीच बीच में वो पानी पीने घर में आ जाता है, जब उसको थोड़ा सा नींद आने लगती है ना, थोड़ा सा रेस्ट करना होता है, तो भी वो घर के तरफ आ जाता है, खाना खाने के लिए घर के तरफ आ जाता है। बट अभी जो जो जिस दिन वो दो दिन बहुत ज़्यादा मैला हो गया ना, बहुत ज़्यादा गंदा हो गया, नाली में पता नहीं क्या हुआ था, तो तब से मैंने उसको बाहर ऐसा छोड़ा नहीं है दोस्तों। साथ में ही उसको एक दो किलोमीटर घूमने के लिए लेके जाता हूँ और वहाँ से मैं लेके आता हूँ। आज भी मैंने, आज जब मैं ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ ना, तो तो आज भी मैंने उसको बाहर छोड़ा था, उसको हमने हमारे आंगन में ही उसको अच्छे से नहला दिया। उसके बाद में शैम्पू वगैरह से अच्छे से क्लीन हो गया। फिर अभी वो घर पे ही है लकी। क्या क्या हम उसको खिलाते हैं क्या नहीं, वो सारे कुछ वीडियो आपके साथ में और आते रहेंगे दोस्तों। और ये मेरा एक्सपीरियंस है, मैं अभी लकी को बाहर ज़्यादा छोड़ना नहीं चाहता हूँ, क्योंकि ये सारे जो स्ट्रीट Dog होते हैं ना वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और लकी हमारा अभी पपी ही है समझ लीजिए आप। और बाहर से अगर कुछ भी गंदगी खा लेगा तो वो अभी तक तो लकी के वजह से या लकी को हमने एक बार भी डॉक्टर के पास नहीं लेके गए दोस्तों। हम थोड़ा सा सजेशन ले लेते हैं डॉक्टर से, और बाकी उसको कोई भी बीमारी की हमने दवा आज तक नहीं दी है दोस्तों। विटामिन दिया है हमने एक बार शुरुआत में, उसको वैक्सीन वगैरह दिया है, बाकी मेडिकल से एक भी दवा उसको ला के देने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। तो यही आगे कंटिन्यू होना चाहिए और जो भी अपडेट हम लकी के बारे में करेंगे तो आपके साथ में शेयर करेंगे दोस्तों। तो प्लीज़ प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।